प्रेक्रम के पुन्यार्चक हैं श्रीमती मीलू, संजीव जैन नेता जी, समन्भाई जैन, श्रीमती बीना जैन, अमित जैन, राहुल जैन, श्रीमती राशी जैन, शुभम जैन, आनदपुरी कानपुर पिताजी तो है नहीं, मेरी तमन्ना थे कि में इंजीनियर बनो, अभी कौन से बड़ी बात है, हम हैं तुमारे पिता, तुम इंजीनियर बनना चाहें तो हम तुमें पूरी इंजीनिंग कराएंगे, बिल्कु डरो मत, जितना तुमें पढ़ना है तुम पढ़ो, कहीं से भी हम पैसा लाएंगे, वगर तुमें पढ़ाएंगे, खेती थी उनके पास, छोटा भाई पढ़ता गया, कैल्ट पास करने के बाद, बाहर चला गया पढ़ने के लिए, पढ़ता गया, भाई पैसा भेशता गया, भेशता गया, भाई ने अपने खर्चे कम कर दिय एक बार उस भाई को बैल ने सिंग मार दिया और बड़ा भाई अपने भाई को उस खून लिकलते हुए जगह पर हाथ लगकर कंधे पर लिटा करके पांच किलो मीटर दूर तक उसका इलाज कराने गया इलाज करा के जब लाया उसकी किटनी फेल हो गई बड़े भाई ने अपनी किटनी निकलवा करके अपने भाई को किटनी दी और का जिंदा मत करो सब अच्छा होगा बहुत से वाईं की उसकी और एक दिन उसे इंजीनियर बनवा दिया वो इंजीनियर बन गया एक दिन उसने अपने भाई से कहा भाई मैं अपनी ही समाज की एक लड़की को लाइक करता हूँ भाई ने कहा देखो धर्म के बिरुत नहीं होना चाहिए समाज के बिरुत नहीं होना चाहिए उसके माता-पिता एगरी होना चाहिए हमें एगरी होना चाहिए और अगर हमारे कुल धर्म को अपनाने वाली है तो हमें कोई इत्राज नहीं है भाई तुम खुश रहो बस तुमारी खुशी के लिए मैं सब कुछ करने को तयाब भाईया वो अपनी ही समाज की है अच्छा, हाँ उसके माता पिता से आप बात कर ले ठीक है और भाईय ने जैसे तैसे उससे बात की और मामला सुलज गया और वो पानी ग्रण भी हो गया भाईय को एक बहुत अच्छी नौकरी मिल गई इंजीनियर हो गया और भाईया अभी तक पैसा बड़ा भाईया पैसा भेशता जा रहा था इतना प्यार से भाईया को रखता था कि भाईया को अगर एक छीक आ जाए तो सारे कार छोड़कर के भाई छोटे भाई की सेवा में चला जाता था और छोटा भाई भी बड़े भाईया की बहुत बिने करता था बहुत आदर और सम्मान से उन्हें देखता था पती दिन जब भी उनके पास आता चरण छोटा था चरण छोकर के पड़ाम करता था भाईया के पैर दबाता था सब कुछ करता था जब साधी हो गई तो उसने एक प्लैट खरीद लिया भाईया को खबर भेजी कि भाईया कुछ पैसे की आवश्यक्ता है आप भेज दीजिए भाईया ने कहा हाँ ठीक है कितना चाहिए जितना उसने मांगा भाईय ने उतना दिया उतना दिया कि हालो ले जाओ तुम खुश रहो बस तुमारी खुशी मेरी खुशी तुमारे जीवन का अनंद मेरा अनंद चिंता मत करो भाईय जो भी तुम्हें चाहिए हम है जब तक मेरे सरीर में एक खुण का कत्रा होगा तब तक में तुमारे लिए खरा रहूँगा छोटा भाई भी कहता है भाईया जो आप कह रहे हैं उसी में भी मैं में भी यही भाव है अपन दोनों एक दूस्वे की पति ऐसे ही बिने सील बने रहेंगे जीवन के अंत तक हम ऐसे ही जिन्दिकी जीएंगे मगर एक दिन छोटे भाई की पत्नी कहती है हमारे भाई के लिए भी एक फ्लैट खरीदना है देखना आग लगाने वाली इस्त्री का काम होता है आग लगाना क्योंकि वो कहती हम पर आये घर के हमें लेना देना क्या है तेरे घर से और उसने अपने पती से कहा कि अपने बाजू में जो प्लैट बिक रहा है पास में रहेंगे बहुत अच्छा रहेगा हाँ ठीक है मैं भाईया को खवर बेजता हूं कि जो पिता जी ने खेट हमें दिया था उस खेट को आधा आधा कर लो और आधा जो हमारे हिस्से का उसे बेच करके उसके पैसे मेरे पाद भेज़ दो जैसे ये खवर बड़े भाईया के पास गई बड़ा भाईया केता है खेट आधा भेज़ दो हमारे हिस्से का भेज़ दो हमने तो शुपने में भी नहीं सोचा था कि इस खेट के आधे आधे होना है हम तो दो तालों की एक चावी थे दो तालों की एक चावी थी हमारी मगर ये दो चावीया कैसे बन गई कैसे बना ली ये मेरे भाई ने दो चावीया और किसली अब तो खुद इतना कमा रहा है मगर ये खेट क्यों विक्वा रहा है क्या बात है क्या बात है और वह आपे से बाहर हो गया भाई भाई कहता है कि कहां गई मेरे भाई की सारी बिने सारे वाचने कितना प्यार से बोलने वाला मेरा भाई अग दो हिस्से की बात कर रहा है कि खेत के दो हिस्से कर दो और एक बेच कर के मुझे दे दो मुझे प्लाइट खरीदना है प्लाइट खरीदना है अरे मैंने कभी उसे पैसे के लिए मना किया था क्या जितना पैसा उसने मांगा उतना मैंने दिया जब चाहे जब मांगा जब दिया मगर ये बात, ये वचन मुझे ऐसे छुवी जैसे लग रहे है ऐसा लग रहा है कि कोई ने मुझे तुक्ड़े तुक्ड़े कर दिया है मेरे जीवन के खेत का बठवारा करना चाहते है काप गई उसके अंतरात्मा तिल मिला गया उसका अंतरंग वो सब्द सुन करके कि हिस्से कर दो, दो हिस्से करके खेत को बेश दो और एक हिस्से का पैसा मेवे पाँ बेश दो ये बचन ये बचन नहीं थे बंदूओ ये छुड़ियां थी ये तलवारे थी बढ़ा भाई अद मरासा हो गया और खड़ा खड़ा धराम से गिर गया और कहता है मैंने सुपन में नहीं सोचा था कि मेरा भाई दो पुकड़ी करने की बात कहेगा खेती बेचनी की बात कहेगा अंतर आत्मा में ऐसी चोट लगी बंदूओ और उसके आँसू टप टप गिरने लगे उसकी पत्नी ने आकर के कहा क्या हुआ कोई छोटे भाईया को कोई तकलीब है चलो हमन चलते हैं उनकी हर तकलीब मिटाएंगे क्योंकि हमारे पिता जी नहीं है कहें छोटा भाईया ये ना सोच ले कि मेरे पिता के न रहने पर मेरा भाई मेरी उपेख्चा कर रहा है उन्होंने कहा नहीं उन्हें कोई तकलीब नहीं है अब उनके अंदर एक अहंकार की बुँ आ रही है उनकी वाणी में करकस्ता आ रही है और वो कह रहे हैं कि खेट के दो तुकड़े कर दो आदा हमारा और आदा तुमारा और हमारा बेच करके हमें पैसे दे दो हमें अपने साले के लिए एक फिनेट खरीदना है बड़े भाई का दिमाग चखरा गया बड़ा भाई सीधा एक बकील के पास गया सारे कागजाद इखटे कर लिये थे और वकील साब से कहता है वकील साब कैसे भी हो इस्टे लगना चाहिए इस्टे लगना चाहिए वो दूसरा फ्लैट भी नहीं खरीदा जाएगा और जो पहला खरीद लिया वो भी कैंसल कराया जाएगा मैं एक एक पैसा बसूल करूंगा मैंने इतना पैसा दिया जब वो इंजीनियर बना मैंने पूरे गाओं का निमंत्रण किया पूरे गाओं के लोगों को भोजन कराया मैंने इतनी खुशिया मनाई कि मेरा भाई इंजीनियर बन गया उसकी मनों कामना थी कि मैं इंजीनियर वनूँगा मैंने उसे बना दिया उसने जिस बेटी से साधी करने की बात कहीं जिस करन्या से मैंने उसकी साधी करा दिया उसने जो कुछ कहा मैंने सब कुछ किया मगर आज जो इसकी सब्द कुछ दिन पहले बकीन साप आए मुझे मेरे रगरग को च्छलनी कर दिया मेरे खूल में जैसे कैंसर जैसे बीमारी फैल गई हो मुझे बहुत तलफन है बकीन साब कहते है अपने प्यून से बेटा एसी को तेज कर दो भाई साब को बहुत गर्मी लग वेगी है बहुत गर्मी में है भाई साब उनके कपड़े अस्वेस थे पानी की बरसाथ के कारण कपड़ों में कीचन लगा हुआ था बकीन साब कैसे भी हो बकीन साब हाँ हाँ अब इस्टे क्या बात करते हैं हम तो आपका सब कुछ करा देंगे अब बैठिये एक गिलास पानी पीजिये पानी पिलाया और वो बेखती है गर्खर पकीन साब कुछ नहीं हो जाए हाँ हाँ हमारा निर्णा होना चाहिए हाँ ठीक है मैं सब करते हूँगा आप तो जो कहेंगे आपके कागजाद है हाँ ऐसा करें सारे कागजाद मुझे देजिये मैं इनको पढ़ूँगा और पढ़कर के केस बनाऊँगा इस्टे तो मेरे बाए हाथ का काम है इस्टे तो मैं एक मिनिट में लाकर के देदूँगा क्या भरत पढ़ता है हम लोगों की सब चलता है आप ऐसा करें ऐसा लग रहा कि आप एक अपते से सोई भी नहीं है अब बहुत बेचैन है हाँ हाँ वकीन साब आपने सच पहचाना आपने सच पहचाना ठीक है आप सारे कागज दीजिए और आप सांती से बिश्राम करें और चार पात दिन के बाद आप आए लगीन साब ने कागजों को पढ़ा उसमें सब कुछ लिखा था जितना उन्होंने अपने भाई के लिए किया था जो प्यार लुटाया था भाई के लिए जो इलाज कराया था बैल के सींग का इलाज कराया था खून से लटपत सोयम हो गया था पहच किलो मीटर कंदे पर लेकर के गया था जब किटिनी खराब हो गई तो किटिनी अपनी देकर के भाई को स्वस्त किया था पूरी पढ़ाई में लाखों रुपे खर्च किया थे सादी में लाखों रुपे खर्च किया थे इंजीनियर बनने पर पूरे गाओं के लोगों को भोजन कराया था वहाँ बिने से कराया था अपने हाथों से अपने सगे हाथों से एक एक गट्टी को परोसा था सब कुछ किया था उसमें सब लिखा था मकीन साफ ने सब पढ़ा और चार दिन के बाद वो उसी हालत में आया मकीन साफ ने कहा बैठो आपका बेटा है हाँ, हाँ मेरा एक बेटा है ठीक है, मकीन साफ क्या इस्टे लगवाने से आपकी पांच किलो मेटर की यात्रा का बदला चुक जाएगा खुन से लफ़त कपड़े के दाग क्या मिट जाएगे अपनी पेट की किटनी अपने भाई को दी है तुमने क्या वो किटनी बापिस आजाएगी अगर तुम इस्टे लगा देते हो तो क्या किटनी बापिस आजाएगी क्या तुम उससे नपनत करने लगोगे तो क्या तुमे खेत मिल जाएगा और बकीज साथ ने इतनी मीठी वाड़ी में समझाया कहां कि तुमने अपने एक कर्दब किया अगर वो कर्दब से पतित हो गए हैं तो क्या तुम भी अपने कर्दब से पतित होकर उनके जीवन का बिनास करना चाहेते हो वो अगर गलत हो गए ही तो आप गलत क्यों हो रहे हैं आपने जीवन में इतना उपकार किया है उनके कि इस्टे लाने से सारे उपकार का बैनी फिट तुमारे पास आ जाएगा अरे भाई जितना दिमांक आप उसमें लगा रहे हैं कास अपने बेटे की पढ़ाई में लगा दे तो तुमारा बेटा जो बनना चाहता है वो बन जाएगा उसकी खुसियां मनाओगे भेम वासल बाटो उन्होंने जो किया है उसका फल उन्हें मिलेगा और जो तुमने किया उसका फल तुमें मिलेगा तुम चिंता मत करो करने दो कितनी बेइमानी करेगा भाई और भाई की द्वारा भाई अगर बेइमानी करता है तो एक ना एक दिन कहीं से निकल जाता है फलता नहीं है बन दो मैंने बहुत सारे केस देखे बहुत इस्तिती बिगल जाती है इसलिए चिंता मत करो तुम अच्छा परिणाम करो भाव ना भाव कि उनके जीवन में शुक, शांती, संभिद्धी, ब्रेम, वासल, आत्मी भाव बढ़ता चला जाए और तुमारे परिवार में भी यही होता चला जाए मेरी सद्वाव ना है आप जाए और मैं इस केस को आंगे बढ़ाऊंगा बैसे तो मेरा भाव है कि इस केस को समाप कर दिया जाए फिर ही कर दिया जाए अपने अंदर उनकी पती घ्रना भाव न रखा जाए उनके पती तेम वासल रखा जाए आत्मी भाव रखा जाए अपनत रखा जाए वो जैसा भी रखें रखें मगर आप अपना मन खराब न करें आप अपनी बाणी में करकसता न लाए सब कुछ ठीक होगा सब कुछ ठीक होगा मकी इसाफ ने समझा दिया विक्दी चला गया और अपने बेटी से कहता है बेटा अब चाचु जो कर रहे हैं तुम्हारे उन्हें करने देजिए तुम बहुत अच्छा पढ़ो बेटा तुम अच्छा करो अब बेटा पढ़ता गया दो साल के अंदर बेटा डॉक्टर बन गया और दो साल के बाद वहीं व्यक्ति एक मिठाई का डबा लेकर के बकी साब के पास गये बकी साब को लगा कि बड़ा कुछ और कुछ नहीं हो जाए पहले तो उन्हें यह लगा कि मैंने समझा दिया कहीं सुसाइट ना कर ले कि मै जब दो साल बाद जब भुविक्ति पुना पहुंचा चेहरे पर बड़ी पसंद ना थी बाड़ी में मधुरता थी बहुत आत्मी भाव था और बकीन साब से हाथ मिला करके बहुत बिने से नमस्ते किया और कहा कि बकीन साब मेरा बेटा डॉक्टर बन गया है और उसकी आपका मुँ मीठा करने आया हूँ कास आप अगर ये प्यार भरी बातें ये बिने से भड़ा हुए बाड़ी मुझे नहीं संबोधन करते तो क्या पता अगर आप उस केस नहीं करते में दोसरे बकीन से जाकर के केस करवा देता अब उसको रोट पर लाकर के ख़ड़ा कर द थी आपकी बाड़ी में इतना प्यार था इतना अपनत था उपकारी का उपकार करने का भाव था और हमने आपकी बात को सुईकार किया उस और मेरा बेटा आज डॉक्टर बना है इस मिठाई के अधिकारी तुम हो मंद्ववानी कहीं खेले हम अपनी वानी को अगर बहुत हैं अच्छे ढंग से रखते हैं साथ बहुत के जंगले खतम हो जाएंगे तलाग खतम हो जाएंगे के परिवाइब में असान्तीखतम हो जाएगी है अगर थोड़ी सी वानी में हम नम्मरता लेकर के आ जाएं और थोड़ा सुन्नी की आदद डाले कट्टोल बचनों को सु टेबल पर बैट करके भोजन कर रहे थे और बेटे की बहु के यहां से पांच किलो जुद्ध अठपेरा घी आया था वैसे ही सांती धायर का घी 24 रोपे किलो 25 रोपे किलो है और वो घी आया था उनके घर में गी विगाये थी एने माइके से घी आया और उस घी को गरम करके चान करके तो लोग साइद मुझे नहीं लगता कि आप लोग घी बजायर से लाते हैं उसको गरम करते हों फिर उसको चानते हों फिर चान करके फिर अपने उप्योग में लेते हों साइद मुझे तो नहीं लगता झाल झाल